Hello friends welcome to our channel Crypto with Vishal आज के वीडियो में डिस्कस करेंगे गाइस बिटकॉइन के बारे में। कल हमें एक पंप देखने को मिला और उसके बाद अगर आप देखेंगे तो फिर से एक डंप जो है, जहाँ पहले हम चल रहे थे वहीं आ गया हुआ। तो क्यों हुआ यहाँ पे, क्या हुआ है, इस बारे में बात करेंगे। इसके अलावा आज के दिन आपको बिटकॉइन के प्राइस में, crypto करेंसी में पंप डंप होता हुआ देखने को मिल सकता है। कुछ इंपॉर्टेंट डेटा आने वाला है, कौन सा वो डेटा है उस बारे में बात करेंगे। और ट्रंप वर्सेस हैरिस क्यों थंबनेल पे लिखा है मैंने, इस बारे में आज के वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले चलते हैं crypto एनालिसिस पे। Market cap point three eight nine percent dump, volume के बारे में बात करेंगे 9.0 परसेंट डाउन। इनफ्लो का कोई डेटा रात 12 बजे से अब तक नहीं आया है। कल के दिन एक इनफ्लो का डेटा देखने को मिला था। Fear and index free, free fear में है 37 में। पिछले एक घंटे के सेंटीमेंट्स हैं यहाँ पे सेल की तरफ। और अगर हीट मैप देखें फिर से लाल, BTC point five one percent down, Ethereum point six five percent down अभी यहाँ पे चल रहा है। सबसे पहले चलते हैं बिटकॉइन ईटीएफ की तरफ, क्या चल रहा है यहाँ पे अगर आप देखेंगे। अच्छा दिन रहा है 10 तारीख का। ब्लैक रॉक ने जरूर कोई बाइंग नहीं करी है, लेकिन फिडेलिटी ने बाइंग करी, आर्क इन्वेस्ट ने बाइंग करी। सबसे अच्छी चीज़ ये हुई ग्रे स्केल की तरफ से कुछ सेलिंग देखने को नहीं मिली, जिस वजह से हमें नेट पॉजिटिव देखने को मिला 117 मिलियन डॉलर का। इथीरियम ईटीएफ में भी ब्लैक रॉक ने भी बाइंग करी है, यहाँ पे फिडेलिटी ने भी बाइंग करी है। ग्रे स्केल की तरफ से सरप्राइजिंगली दोनों तरफ कोई भी सेलिंग होती हुई देखने को नहीं मिली और पिछले कई दिनों बाद एक पॉजिटिव अच्छा प्लस में हमें डेटा देखने को मिला इथीरियम ईटीएफ में 11.4 मिलियन डॉलर का। चलते हैं बिटकॉइन की तरफ। तो गाइस जब ये वीडियो बना रहा हूं मैं, बिटकॉइन का करंट प्राइस है 56,433। कल क्या हुआ अगर आप देखेंगे, एक ही कैंडल बनी और वो कैंडल रात को अगर आप देखेंगे यहाँ पे बिटकॉइन के प्राइस को लेके गई यहाँ पे नियर अबाउट 58,000 पे। इससे पहले भी हम लोगों ने देखा था 58,000 पे गए, रात में फिर से हम लोग 58,000 पे गए। पर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद लगातार बनी यहाँ पे रेड कैंडल और हम लोग नीचे की तरफ आए यहाँ पे। क्यों हुआ ये सब, पंप क्यों हुआ, डंप क्यों हुआ, इसके पीछे का जो रीजन है वो है यहाँ पे डोनाल्ड ट्रंप और कमला हैरिस पे इन दोनों की आपस में डिबेट होने वाली थी। वो डिबेट हुई, लेकिन उस डिबेट में बहुत चीज़ों के बारे में डिस्कस हुआ, लेकिन crypto करेंसी के बारे में कोई बात ही नहीं हुई। तो ये जो पंप आया था ये इसी डिबेट की वजह से था कि यहाँ पे उम्मीद थी और मुझे भी कुछ चांसेस थे यहाँ पे कि ज़रूर डिस्कस होगा और हो सकता है दोनों के दोनों यहाँ पे पॉजिटिव बात करें बिटकॉइन के बारे में, लेकिन कुछ हुआ ही नहीं। जैसी मीटिंग खत्म हुई बिटकॉइन के प्राइस ने फिर से डंप लेना शुरू कर दिया और बिटकॉइन आ गया यहाँ पे 56,288 पे, जहाँ पे करंटली अभी यहाँ पे चल रहा है। इसके अलावा अगर आप देखेंगे नंबर यहाँ पे चेंज हो गया, फिर से भी चेंज हुआ है यहाँ पे। पॉली मार्केट के, पॉली मार्केट के अकॉर्डिंग अगर आप देखेंगे तो डोनाल्ड ट्रंप 50% पे, कमला हैरिस 49% पे यहाँ पे चल रही है, जबकि यही डिफरेंस पहले नियर अबाउट 4 से 5% का हो गया था, लेकिन कल डिबेट के बाद चीज़ें यहाँ बदलती हुई देखने को हमें मिली है।
आज के दिन क्यों होने वाला है, जो मैंने आपको पंप और डंप के बारे में बात करी है, तो अगर आप देखेंगे जो इंपॉर्टेंट डेटा आने थे वो डेटा स्टार्ट हो गए। तो आज आने वाला है सीपीआई का डेटा, इवनिंग में आएगा। सीपीआई का डेटा 11 तारीख को आएगा और इसके बाद अगला डेटा आपको आता हुआ देखने को मिलेगा 10 तारीख को, फिर है 13 तारीख को, फिर है 11 तारीख को। लेकिन इस बार के सीपीआई डेटा के बाद आने वाला है एफओएमसी की मीटिंग और उस मीटिंग में चांसेस है रेट कट को लेके। तो अगर सीपीआई डेटा की बात करें आप, तो जो उम्मीद है सीपीआई डेटा की वो है 2.6 परसेंट की, और जो प्रीवियस सीपीआई का डेटा था वो था यहाँ पे 2.9 परसेंट का। जब भी सीपीआई का डेटा आएगा ध्यान रखिएगा, आप लोगों को मैं टेलीग्राम के ऊपर अपडेट यहाँ पे कर दूंगा। कल मैंने आप लोगों को एक चीज़ बोली थी और अभी भी ये चीज़ बोल रहा हूँ और इस पूरे महीने ये चीज़ चलने वाली है, वो है फ्यूचर ट्रेड। अगर फ्यूचर ट्रेड ले रहे हैं, जहां पे भी प्रॉफिट दिखे बुक करना, ज़्यादा लंबे टाइम के लिए मत देखना। कल भी यही हुआ, जब हम लोग 58,000 पे गए तो यूट्यूब के ऊपर दो कमेंट आए मेरे पास जिसमें यह लिखा था कि हम लोग बिटकॉइन को बाय नहीं कर पाए, बिटकॉइन इतने नीचे आया पर हमें लगा बिटकॉइन का प्राइस डंप होगा, हम बाय नहीं कर पाए। फोमो में आके लोग बाय करेंगे यहाँ पे एक एक कैंडल देख के। फोमो में नहीं आना है, इस महीने बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है, नवंबर में होने वाले यूएस के इलेक्शन, तो फोमो में आके कोई भी ट्रेड मत लेना, सिर्फ ये देख के बिटकॉइन का प्राइस ऊपर जा रहा है या बिटकॉइन का प्राइस नीचे जा रहा है। अब तो बिटकॉइन का प्राइस पचास हजार डॉलर को तोड़ देगा, अड़तालीस हजार डॉलर को तोड़ देगा, यहाँ पर नीचे ही आता रहेगा। फोमो में आके ट्रेड बिल्कुल मत लेना, और अगर ले रहे हो स्टॉप लॉस का ध्यान रखना, लिवरेज का ध्यान रखना यहाँ पे, और सबसे बड़ी चीज़ ज़्यादा लंबे प्रॉफिट पे नहीं खेलना है, थोड़ा प्रॉफिट होता है ट्रेड से निकल जाओ यहाँ पे, इस चीज़ के बारे में ध्यान रखना। नहीं तो ये जो मार्केट जिस तरीके से अभी चल रहा है यहाँ पे और जो मुझे उम्मीद है इस महीने चलने वाला है, एक ही ट्रेड में आपको पूरे का पूरा यहाँ पे लिक्विडेट कर देगा अगर आप इस चीज़ के बारे में ध्यान नहीं रखोगे तो। तो ये थे गाइस अपडेट जो करंटली चल रहे हैं crypto करेंसी मार्केट में। और कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट रहा सीपीआई के डेटा के बारे में इवनिंग में बात करेंगे, पर उसके अलावा अगर कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ रही उसको टेलीग्राम पे डिस्कस करेंगे, जिसके लिए टेलीग्राम के चैनल को अगर आप लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है जरूर ज्वाइन करिएगा, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.